इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CLASS 12th की एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन है, हमको इंटीग्रेशन फाइंड करना है sine x upon one plus cos x का। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम वन प्लस कॉस एक्स को टी मान लेते हैं, क्योंकि हमें ये पता है कि जब हम इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो हमें साइन एक्स मिलने वाला है। तो जिसका हमको डिफ्रेंसिएशन मिल जाता है उसी क्वेश्चन में, उसी को हम टी मान लेते हैं। तो सबसे पहले लिखेंगे let one plus cos x is equals to t. One plus cos x को हमने टी मान लिया, तो जिसको टी मानते हैं उसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं, तो डिफ्रेंशिएटिंग बोथ द साइड्स। तो स्टूडेंट वन का डिफ्रेंशिएशन जीरो होता है तो लिखने की जरूरत नहीं है। कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएशन तो होता है minus sine x dot d x is equals to d t. अब हम अपने क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन है हमारा sine x upon one plus cos x, इसका हमें डिफ्रेंशिएशन निकालना है तो डी एक्स और इंटीग्रेशन का साइन लगा देते हैं। अब स्टूडेंट ये देखिए आप कि हमारे पास में है sine x dot d x, जबकि यहाँ माइनस का है और यहाँ हमें प्लस का चाहिए। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ लिख सकते हैं sine x dot d x is equals to minus, minus d t, यानी जो हमारा माइनस है इसको हम राइट हैंड साइड में ले गए। अब आप देखिए जो साइन एक्स डी एक्स है इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन एक्स डी एक्स की जगह माइनस डी टी। तो देखिए हम कैसे लिखेंगे, माइनस मैंने बाहर लिख दिया और डी टी मैंने यहाँ पे लिख दिया, one upon one plus cos x को हमने क्या माना है, वन प्लस कॉस एक्स को हमने स्टूडेंट टी माना है, तो इसकी जगह मैं वन अपॉन टी लिख दूं, यानी वन अपॉन टी। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हमको करना है इंटीग्रेशन वन अपॉन टी का। वन अपॉन टी का इंटीग्रेशन होता है वन अपॉन एक्स की तरह, तो वन अपॉन एक्स का क्या होता था लॉग एक्स, तो यहाँ पे हो जाएगा लॉग टी है तो टी लिख देंगे, तो log t plus c minus है तो माइनस लगा दिया, माइनस लॉग। स्टूडेंट्स जिसको टी माना, यानी टी किसको माना हमने, वन प्लस कॉस एक्स को टी माना, तो यहाँ पे हम लिख देंगे one plus cos x plus c, यानी जिसको टी मानते हैं उसकी जो वैल्यू होती है उस वैल्यू को हम यहाँ पे लिख देते हैं। तो ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। तो thank you for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियो में।